हेलो दोस्तों, मैं Rahul Pathak आपके अपने YouTube channel Be Happy Crackers पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि दोस्तों वीडियो के स्टार्ट में आप लोगों ने देखा होगा कि आज का टॉपिक हम लोग का जो है Education Psychology है। Education Psychology इसका क्षेत्र बहुत बड़ा है और इसका इम्पोर्टेंट एग्जाम में भी बहुत ज़्यादा है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक शिक्षक पात्रता आयोजित की जाती है हर साल, जिसे हम लोग UPTET के नाम से जानते हैं, जिसमें डेढ़ सौ क्वेश्चन आते हैं, यानी वन फिफ्टी, वन हंड्रेड फिफ्टी। इसमें तीस क्वेश्चन आपके Education Psychology से होते हैं। उसी प्रकार राजस्थान सरकार द्वारा भी REET का आयोजन किया जाता है, जिसमें तीस क्वेश्चन आपके Education Psychology से होते हैं। सेम प्रोसेस में देखेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा CTET का आयोजन किया जाता है। इसमें Education Psychology तो तीस नंबर का होता है, लेकिन पंद्रह नंबर का हम लोग का जो होता है वो स्पेशल Education Psychology होता है, प्लस पंद्रह नंबर जो होता है Education Psychology से कोरिलेट करते हुए पैडागॉजी होता है, उससे होता है। इस प्रकार हम लोग देखते हैं कि Education Psychology का यूज हर क्षेत्र में हर जगह है। जैसा कि दोस्तों आप लोग Education Psychology वर्ड को देख रहे होंगे, इसको देख के ऐसा लग रहा है कि ये कोई दो वर्ड से मिलकर बना होगा। इसमें एजुकेशन और psychology ये दो वर्ड हैं, ठीक है। अब एजुकेशन की अगर बात करें, इसका जो शाब्दिक हिंदी होता है वो होता है शिक्षा, और psychology का जो हिंदी शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है मनोविज्ञान। नाम को देखकर हम लोग को ये ज्ञात हो रहा है कि मनोविज्ञान का जो आधार होता है वो एजुकेशन यानी शिक्षा को माना गया है, ठीक है। अब Education Psychology का क्या आधार होता है? Education Psychology का जो आधार है उसे हम लोग बोलते हैं मानव व्यवहार।
मानव व्यवहार। दोस्तों मानव व्यवहार जैसा कि देख के लग रहा है कि ये मानव व्यवहार क्या होता है, हम लोग एक समाज में रहते हैं और इसमें हर मानव का अलग-अलग अपना व्यवहार होता है। जैसे कोई चिड़चिड़ापन होता है किसी के अंदर, तो कोई बहुत शांत स्वभाव का होता है या कोई बहुत गुस्सैल होता है। उसी का अध्ययन हम लोग Education Psychology में करते हैं। और अब हम लोग टॉपिक की चर्चा करते हैं, इसमें जो ये दो वर्ड मिलकर बना है, शिक्षा और मनोविज्ञान। तो सबसे पहले हम लोग चर्चा करेंगे आपका एजुकेशन यानी शिक्षा पर। दोस्तों शिक्षा जो है वो भारतीय भाषा संस्कृत के संस्कृत के शिक्ष धातु, शिक्ष धातु में अप्रत्यय लगाने से बनता है, अप्रत्यय लगाने से बनता है। दोस्तों जैसे शिक्षा, जो शिक्षा होता है इसका शाब्दिक अर्थ ये होता है सीखना और सिखाना, सीखना और सिखाना। दोस्तों इस प्रकार आप लोग को ये पता चल गया होगा शिक्षा जो होता है इसका शाब्दिक अर्थ हम लोग समझते हैं देखना, सीखना और सिखाना। अब हम लोग चर्चा करते हैं कि शिक्षा का जो अंग्रेजी वर्ड है यानी एजुकेशन। आप लोग अगर इस स्क्रीनशॉट लेना चाहें इसका तो ले सकते हैं। अब हम लोग चर्चा करते हैं एजुकेशन जो शब्द है अंग्रेजी वर्ड। दोस्तों एजुकेशन जो है ये आपका लैटिन वर्ड एजुकेटम, एजुकेटम वर्ड से बना है। ठीक है दोस्तों, ये एजुकेटम क्या है? अब एजुकेटम दो शब्द से बना है, ए और ड्यूको।
ठीक है। अब ये एजुकेटम जो दो शब्द से बना है, अब इसका हम लोग शाब्दिक अर्थ जानना चाहेंगे कि क्या होता है। तो जो ए होता है इसका अर्थ होता है अंदर से। ए का अर्थ क्या होता है? अंदर से, अंदर से। और ड्यूको जो वर्ड है इसका शाब्दिक हिंदी अर्थ क्या होता है? बढ़ना, बढ़ना या बढ़ाना। दोस्तों जैसा कि अब आप लोग को समझ में आ गया होगा कि एजुकेशन जो अंग्रेजी वर्ड है इसका शाब्दिक अर्थ अगर हम लोग हिंदी में निकालेंगे तो इसका अर्थ होगा अंदर से बढ़ना या अंदर से किसी को बढ़ाना। दूसरे शब्दों दूसरे शब्दों में हम लोग ये भी कह सकते हैं कि बालक की जो आंतरिक शक्ति होती है, जो कि जन्मजात होती है, उसको हम लोग एक शिक्षक के रूप में विकसित करते हैं। उसका जो भी गुण होता है उसको हम उस क्षेत्र में आगे ले जाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों ये हो गया आपका एजुकेशन शब्द, जिसका हम लोगों ने समझा कि ये हिंदी का शिक्षा शब्द किस चीज़ से बना है और इंग्लिश का जो एजुकेशन है वो किस शब्द से बना है। अब हम लोग चर्चा करते हैं कि एजुकेशन में सबसे पहले योगदान किसका आया। एजुकेशन जो है ये Education Psychology सबसे पहले ये नहीं था, लेकिन लगभग 19वीं शताब्दी में एक हमारे शिक्षाविद आए थॉर्नडाइक, जो कि अमेरिका के निवासी थे। इन्होंने एजुकेशन पर एक विशेष ध्यान देते हुए एक मनोवैज्ञानिक दृष्टि से इस पर अध्ययन किया, इसलिए इनको फादर ऑफ Education Psychology भी बोलते हैं। Father of education psychology, education psychology. दोस्तों आपको अब इतना तो ज्ञात हो गया होगा कि ये एजुकेशन शब्द किससे बना है, Education Psychology के फादर ऑफ फादर कौन है। अब हम लोग चर्चा करेंगे कि एजुकेशन जो है ये कितने प्रकार का होता है। तो दोस्तों एजुकेशन जो है वो तीन प्रकार का माना जाता है। पहला सॉरी औपचारिक, अनौपचारिक और तीसरा है निरौपचारिक। अब हम लोग चर्चा करेंगे कि औपचारिक क्या होता है। औपचारिक का हम लोग इंग्लिश जानते हैं, ये होता है आपका फॉर्मल। फॉर्मल। अनौपचारिक क्या होता है, इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं इनफॉर्मल। और जो निरौपचारिक होता है इसको हम लोग बोलते हैं नॉन फॉर्मल। ठीक है दोस्तों, अब ये एजुकेशन का तीन टाइप हो गया। अब हम लोग चर्चा करते हैं कि ये जो फॉर्मल होता है इसका मतलब क्या होता है। तो जो औपचारिक फॉर्मल है, यानी औपचारिक यानी जो इसका इंग्लिश फॉर्मल है, इसमें हम लोग लाते हैं स्कूल, स्कूल की शिक्षा को। दोस्तों स्कूल की शिक्षा मतलब स्कूल जो होता है एक निश्चित स्थान पर होता है, इसका एक निश्चित सिलेबस होता है और एक ये निश्चित कार्यकाल में सीखना, इसका सिखाना समाप्त हो जाता है। जैसे कोई बच्चा अगर एक में है तो वो एक साल पढ़ेगा और उसके बाद दो में जाएगा, दो के बाद तीन में जाएगा और क्रमरत क्रमागत ये आगे बढ़ता चला जाएगा। दोस्तों अब हम लोग चर्चा करते हैं अनौपचारिक यानी इनफॉर्मल जो होता है वो एजुकेशन क्या होता है। ये दोस्तों जो है हम लोग समाज में कहीं भी जाते रहते हैं, किसी चीज़ को देखकर हम लोग जो सीखते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अनौपचारिक। ठीक है दोस्तों, अब अनौपचारिक मतलब क्या हुआ, जैसे कोई बच्चा या इंसान कोई जलता हुआ दूध या चाय पीता है तो उसको जीभ जल जाती है, तो उसको महसूस होता है कि हम लोग जला जलते हुए यानी गर्म चीज़ को कोई नहीं पीना चाहिए, नहीं तो जल जाएगा जो भी चीज़ है जीभ। दोस्तों इसको हम लोग अनौपचारिक में इसलिए रखते हैं क्योंकि इसका कोई निश्चित नहीं होता, ना स्थान निश्चित होता है, ना समय निश्चित होता है, ना कोई सिलेबस निश्चित होता है। अब दोस्तों कुछ समय बाद आपका ये तीसरा आया निरौपचारिक फॉर्मल यानी नॉन फॉर्मल। नॉन फॉर्मल क्या है, ये आपका औपचारिक और निरौपचारिक, औपचारिक और अनौपचारिक दोनों का मिश्रण होता है। इसमें क्या होता है, स्थान फिक्स नहीं होता, ठीक है, सिलेबस फिक्स होता है यानी पाठ्यक्रम, पाठ्यक्रम फिक्स होता है। एग्जाम हमेशा होता है यानी परीक्षा। इसको हम लोग मान लीजिए जैसे इस टाइम भारत सरकार द्वारा काफ़ी मुक्त विश्वविद्यालय चलाए जा रहे हैं, जैसे राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय या इग्नू हो गया, इंदिरा गांधी मुक्त विश्वविद्यालय, ये सब में जो भी शिक्षा होता है वो हम लोग निरौपचारिक के अंतर्गत लाते हैं। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग चर्चा करते हैं कि इसकी परिभाषा क्या है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया था कि Education Psychology जो थे उनके फादर थॉर्नडाइक थे, और हम लोग अभी चर्चा कर रहे थे एजुकेशन पर। ठीक है, तो एजुकेशन के जो फादर माने जाते हैं वो हैं प्रथम शिक्षाविद जॉन डीवी। इन्होंने अपनी परिभाषा बताया शिक्षा के बारे में कि शिक्षा व्यक्ति की उन समस्त क्षमताओं का विकास करना है जो उसे अपने वातावरण को नियंत्रित करने में तथा अपनी संभावनाओं को पूरा करने में योग्य बनाएगी। अर्थात जॉन डीवी ने बताया कि शिक्षा जो है मनुष्य के समस्त क्षमताओं यानी उसके अंदर जो भी जन्मजात क्षमता होती है उसको विकास विकास करना ही और अपने वातावरण यानी जो हम लोग जिस समाज में रहते हैं उसको नियंत्रित करने की कला में तथा अपनी संभावनाओं को पूरा करने में योग्य बनाएगी। अर्थात अपनी जो हम लोग सोचते हैं, अपनी जो प्रोबेबिलिटी होती है किसी काम को करने में या सीखने में, वो उसको पूरा करने में योग्य बनाती है। ठीक है, अब हम लोग चर्चा करते हैं भारतीय शिक्षाविद। तो जैसा कि दोस्तों आप लोग बोर्ड पर देख रहे हैं स्वामी विवेकानंद जी लिखा हुआ है, ये भारत के प्रथम शिक्षाविद माने जाते हैं। इन्होंने क्या कहा था कि मनुष्य की पूर्व निहित पूर्णता को अभिव्यक्त करना ही शिक्षा है। अर्थात मनुष्य के अंदर जो भी पूर्व से निहित यानी पूर्व निर्धारण जो होता है उसको पूर्ण रूप से अभिव्यक्त करना ही शिक्षा होता है। ठीक है दोस्तों, और कुछ चर्चा करते हैं जैसे अदर शिक्षाविद महात्मा गांधी। जैसा कि आगे हम लोग देखेंगे शिक्षाविद, हम लोग के राष्ट्रपिता जो थे महात्मा गांधी, इनका मानना यह था कि शिक्षा जो होता है मनुष्य के शरीर, आत्मा और मस्तिष्क के सर्वोत्तम विकास की जो अभिव्यक्ति यानी जो जानकारी देती है उसको इन्होंने शिक्षा माना था। अर्थात किसी भी वस्तु को किस प्रकार से हम लोग सीख सकते हैं या उसके बारे में जानकारी अर्जित कर सकते हैं, यह उसकी आत्मा और उसका मस्तिष्क निर्धारण करता है, उसको इन्होंने शिक्षा माना था। अगर आप लोग लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, महात्मा गांधी ने बोला था कि शिक्षा से तात्पर्य बालक या मनुष्य के शरीर, मस्तिष्क या आत्मा के सर्वोत्तम विकास की अभिव्यक्ति होती है। दोस्तों, जैसा कि आज हम लोगों ने चर्चा किया एजुकेशन के बारे में, जो कि Education Psychology का फर्स्ट वर्ड था, यानी एजुकेशन। दोस्तों, कल हम लोग चर्चा करेंगे psychology, जो कि Education Psychology का दूसरा वर्ड है। और यदि दोस्तों ये वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर करें। जय हिंद।